जैसे कि हमारे राष्टे अध्यक्ष मानने राहूल गांदीजी ने कल ही प्रेस कांफिरेंस के माध्यम से बातें कही थी और उन्होंने ये भी कहा थे कि अपनी बात मैं कायर समिती में रखोंगा और कल कायर समिती के बाठाक आयुजीत की गई है उसमें जितने भी कायर समिती सब्सक्राइब गुलाए गया है उसमें मैं भी जा रहा हूं है आप अपनी होर से भी कुछ प्रदेश की रिपोर्ट ले रहें कैसे जो बात पार्टी के मंच में मुझे कहना है वो मैं कहूंगा अपनी है यह जीत हुए जिए महातमा गांधी के अटियारों की आइडि लोजी की जीद नहीं हुए यह से साख की इसमें लेकिया मैं ने बीजिए संगे बयान सुना नहीं है इसलिए मैं कोई ब्रक्तब नहीं दो इस तरह से प्रदेश का आपने बताया कि ख़जाना पूरा खाली हो चुका है और अपके इंदर में क्योंकि एंडिया की गौवर्रमेंट डाले है तो इसके बात के किस तरह से पामजर से बिशाएंगे और पहले से प्रदेश का ख़जाना खाली है बारती जंता पार्टी के स जैसे हमने अभी किसानों का कर्जमाफ किया है 25 रुपे कुंटल में धान खरीदी किया है विजली विल आधा किया है लगोन उपज खरीदी के बियोस्ता किया है और 4000 रुपय पतिमानाग बोरा कि दर से अगे भी विवस्ता होगी विकास कारे में पहें रुपावत दिया है उसको अपनी दामान की चिंता ज्यादा है और उसकी पीड़ा यह है कि उसको भारती जंता पार्टी के राष्टी उपाध्यक्षे हैं और उसे कहीं ले जा नहीं गया है तप्र देशसे बाहर उसे खहें भी आमेंटरित नहीं किया गया उसकी पीड़ा है और पीड़ा जलकने भी साहिए नांद गाम उसका लड़क का लड़का लड़का भू की मुल्सकरति जाता इस बात की पीड़ा है और इसकांट से किसे कशर disability nella वाट ब कादरा कुमें